दोस्तों, आज भारतीय सेना की तरफ़ से उस हथियार का ऑर्डर दिया गया है जो चाइना और पाकिस्तान को कुछ ही घंटों में घुटने टेकने पर मजबूर कर देगा। और आने वाले समय में ये हथियार टू फ्रंट वॉर में भारत का सबसे महत्वपूर्ण हथियार भी होने जा रहा है। दरअसल, जब से भारत और चाइना के बीच गलवान घाटी में हिंसक झड़प हुई है, जभी से ही भारत और चाइना के बीच बॉर्डर पर तनाव बना हुआ है। और इसी तनाव को कम करने के लिए अब तक भारत और चाइना के बीच 19 मीटिंगें हो चुकी हैं, लेकिन इन मीटिंगों का कोई भी सॉल्यूशन नहीं निकल पाया है, जिससे ये बात तो साफ़ हो जाती है कि चाइना भारत के साथ बॉर्डर इशू को सोल्व नहीं करना चाहता है। और अब चाइना के इस रवैये को देखते हुए भारत ने भी अपनी सैन्य तैयारियों को पूरा कर, करना शुरू कर दिया है। आपके याद ही होगा, अब से 20 दिन पहले ही रशिया की तरफ़ से एक मिसाइल यूक्रेन में ऐसी दागी गई थी, जिसकी वजह से यूक्रेन थर-थर कांप रहा था। और इस मिसाइल ने यूक्रेन के ओडिशा पोर्ट पर वो तबाही मचाई थी, जिसको देखकर दुनिया भी हैरान हो गई थी, क्योंकि यूक्रेन की सेना का कहना था कि रशिया की ये मिसाइल सतह से बिल्कुल चिपक कर चल रही है, जिसकी वजह से हमारे डिफेंस सिस्टम इस मिसाइल का पता नहीं लगा पा रहे हैं। और ये मिसाइल हमारे पोर्ट सिटी पर भारी तबाही मचा रही है। P eight hundred oniks missile, ये वही मिसाइल है जिसके बेसिस पर भारत और रशिया ने मिलकर ब्रह्मोस मिसाइल को बनाया है। लेकिन जो ब्रह्मोस मिसाइल है, उसको P eight hundred के कंपैरिजन में दुगने शक्तिशाली बना दिया गया है, क्योंकि P eight hundred oniks missile की रफ्तार 3000 किलोमीटर प्रति घंटा है, वहीं पर ब्रह्मोस मिसाइल की रफ्तार पचपन सौ छप्पन किलोमीटर प्रति घंटा है। लेकिन अब भारत ब्रह्मोस मिसाइल की नेक्स्ट जनरेशन में पहुँच चुका है और अब भारत की तरफ़ से ब्रह्मोस मिसाइल के ही NG वर्जन को बना लिया गया है और इस मिसाइल के परीक्षण से पहले ही 400 मिसाइलों का ऑर्डर भी दे दिया गया है। ब्रह्मोस NG मिसाइल का परीक्षण 2024 के शुरुआत में होगा। शुरू में ऐसी 400 मिसाइलों को खरीदने की तैयारी की जा रही है। ब्रह्मोस NG मिसाइल की सबसे खास बात यह होगी कि इस मिसाइल को हम अपने तेजस फाइटर जेट पर लगा सकेंगे और एक बार हम तेजस फाइटर जेट में दो दो ब्रह्मोस NG मिसाइल को ले जा सकेंगे और हमारा सुखोई थर्टी एमकेआई एक बार में तीन तीन ब्रह्मोस मिसाइल लेकर जा सकेगा। और ब्रह्मोस NG मिसाइल को 400 की संख्या में लेने के बाद हमारी सेना की तरफ़ से यह टारगेट रखा गया है कि हम हर साल 100-100 मिसाइलों को अपनी सेना में शामिल करेंगे। और भारत की इस मिसाइल को देखते हुए अब चाइना थरथर कांप रहा है, क्योंकि चाइना पहले ही ब्रह्मोस मिसाइल से बहुत ही ज़्यादा खौफ खाता था, लेकिन अब तो ब्रह्मोस NG मैदान में आने वाली है, जिसकी वजह से आज चाइना पूरी तरीके से हिल चुका है। क्योंकि चाइना तो नॉर्मल ब्रह्मोस मिसाइल का ही तोड़ नहीं निकाल पाया है, तो ब्रह्मोस NG का तोड़ निकालने के लिए तो अभी चाइना को कम से भी कम पंद्रह साल लगने वाले हैं। और ये मिसाइल टू फ्रंट वॉर में चाइना और पाकिस्तान की दुनिया को हिलाकर रख देगी। आपको क्या लगता है कि हमारी वायुसेना को कितनी संख्या में ब्रह्मोस NG मिसाइल को खरीदना चाहिए?
इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video. Have a good day.